चलिए और ज्यादा जानकारी के लिए सीधे जुड़ते हैं गरियाबंद जिले के हमारे संवाददाता फरहाज मेमन से। फरहाज, जिस तरह से निर्वाचन आयोग अपनी तैयारियां कर रहा है सेकेंड फेज के में होने वाले चुनाव को लेकर, ऐसे में आपसे जानना चाहेंगे कि सीमावर्ती क्षेत्र होने की वजह से किस तरह की चुनौती हो जाती है गरियाबंद जिले में महासमुंद लोकसभा सीट के लिए चुनाव कराना, साथ ही कितने मतदान केंद्र बनाए गए हैं?
जी बिल्कुल, प्रशासन के सामने इसे लेकर खासी चुनौती है कि गरियाबंद जो जिला है इसकी 75 प्रतिशत सीमाएँ उड़ीसा राज्य से लगती है। ऐसे में ऐसे में किसी भी तरह की जो प्रशासनिक स्थितियाँ हैं उसको नियंत्रण करने में काफी मेहनत लगती है। इन सीमाओं को देखते हुए प्रशासन ने कई नाके बना के रखे, कई तरह से मैनेज मैनेजमेंट यहाँ पर चुस्त दुरुस्त रखा गया, तब जाकर अभी जो है वो चुनाव की प्रक्रिया सुनिश्चित की जा रही है। आज मैं आपको बता दूँ कि गरियाबंद जिले में मतदान दल को जो पी माइनस टू मतलब जो, जो संवेदनशील मतदान केंद्र है, ऐसे दो मतदान केंद्र के दलों को हेलीकॉप्टर से रवाना किया गया। इस अवसर पर कलेक्टर दीपक अग्रवाल भी मौजूद थे। कुल मिलाकर देखें तो अब लोकसभा चुनाव के जो दूसरा चरण है इसके मतदान को केवल 36 घंटे का समय शेष रह गया है। ऐसे में आ, आ, जो अब का समय है वो काफी महत्वपूर्ण है। आज की स्थिति, अभी की स्थिति मैं आपको बता दूँ तो जो कर्मचारी मतदान कराने जाने वाले हैं कल उनको मतदान सामग्री वितरित होगी, मगर आज से वे पहुँचने लगे हैं। मतदान जहां से वितरण होना है सामग्री वहां पहुँच चुके हैं और कल सुबह का वो इंतजार कर, कर रहे हैं कि कब मशीनें मिलेंगी और मतदान केंद्र तक वे जाएं। चुनाव का पर्व जो है उस, उसको लेकर के कर्मचारियों में भी खासा उत्साह देखा जा रहा है। मतदान कराने के लिए वे उत्सुक नजर आ रहे हैं। इन सब के बीच अगर देखें तो जो गरियाबंद जो जिला है वो महासमुंद लोकसभा क्षेत्र के तहत आता है और महासमुंद लोकसभा के दो विधानसभा बिंद्रानवागढ़ और राजिम यहाँ आती है। चार लाख साठ हजार कुल मतदाता है। इनमें से तिरपन जो मतदाता है जो दिव्यांग और बुजुर्ग थे उन्होंने अपना मतदान कर लिया है। इसके अलावा जो 280 करीब जो है जो कर्मचारी थे जो वोट वोटिंग कराने बाहर जा रहे हैं, ऐसे कर्मचारियों ने भी अपना डाक मतपत्र के माध्यम से मतदान कर लिया है। इस अवसर पर कई अच्छी तस्वीरें देखने को मिली। कोई बुजुर्ग अपना अपनी उंगली पे लगी स्याही देख करके गर्व करता हुआ महसूस दिखा, तो वहीं इससे लेकर के मतदान को लेकर के खासा उत्साह नजर आया। इन सब के बीच गरियाबंद जिले में प्रशासनिक तैयारियां इस बार काफी चुस्त दुरुस्त दिखी। वहीं स्वीप को लेकर के कई कार्यक्रम चलाए गए। मतदान का प्रतिशत बढ़ाने के लिए प्रशासन लगातार लगा रहा। युवाओं से जुड़े कई कार्यक्रम कराए गए, तो वहीं बुजुर्गों को और बाकी वर्गों को भी मतदान के लिए प्रेरित किया गया। कुल मिलाकर के देखें तो लगभग जो है इस बार मतदान का प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद पूरी तरह जताई जा रही है। अकेले गरियाबंद जिले में हम बात करें तो चार लाख साठ हजार मतदाता है, जो है जो महासमुंद विधानसभा के लगभग सत्रह प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला परसों सुबह परसों सुबह सात बजे से अपने ईवीएम मशीनों में अपना वोट दे करके करेंगे। इन सब के बीच मैं आपको मैं आपको बता दूं कि गरियाबंद जो जिला है, यहाँ पर दो विधानसभा जो है राजिम और बिंद्रा नवागढ़, जिसमें महिलाओं की संख्या ज्यादा है पुरुषों के बनिस्बत।
हम्म।
ऐसा ऐसा प्रदेश के बाकी जगहों पे कम ही देखने को मिलता है, लेकिन गरियाबंद जिले में ये स्थिति है। अभी जो है अब से डेढ़ घंटा पहले चुनाव प्रचार थम चुका है और ये क्या प्रत्याशी जो है अब घर घर जाकर प्रचार कर सकेंगे, लेकिन जो रैली जुलूस है उस पर प्रतिबंध लग गया है।
जी।
अंतिम समय में प्रत्याशी प्रचार करते नजर आए।
फराज, वही बात करें तो अत्यंत पिछड़ी जनजाति के समुदाय के लोग वहां पर रहते हैं, ऐसे में उनके लिए किस तरह की व्यवस्था की गई है?
जी बिल्कुल, जिला प्रशासन गरियाबंद जो है उन्होंने मत, विशेष पिछड़ी जनजाति जो गरियाबंद में है, कमार और भुंजिया जनजाति है, उनको मतदान के लिए आगे लाने के लिए हर हर पिछड़े वर्ग के भी जो वो है कमार और भुंजिया, वो भी मतदान करें, इसे लेकर के प्रशासन ने काफी प्रयास किया है। स्वीप के कार्यक्रम जो है मतदाता जागरूकता कार्यक्रम उनके गांवों में चलाए गए, जहां पर उनका बहुल्य संख्या, खुद कलेक्टर भी वहां गए थे और उनको प्रोत्साहित किया। बाकी जगहों पर भी संदेश लगातार दिया जा रहा है। मैं आपको इस पर, इस विषय पे एक, एक दुर्लभ जानकारी, एक विशेष जानकारी देना चाहता हूँ। यहाँ पर कुल्हाड़ी घाट एक ग्राम पंचायत है, वहाँ ऐसे भी कुछ गांव हैं जो लगभग 30 किलोमीटर अंदरूनी क्षेत्र और पहाड़ के ऊपर बसे हुए हैं। मतदान को लेकर के विशेष पिछड़ी जनजाति में भी इतना उत्साह है कि वो लोग पैदल चल के अपना वोट देने के लिए आज से पहुंच चुके हैं, पहुंचने लगे हैं।
जी।
और जो 26 तारीख को वोट देंगे, खुद मतदाता जो है वो खुद आगे आकर के इतना दूर चल करके भी वोट देना चाह रहे हैं। मतदान वहां पर मतदान वहां पर मतदान केंद्र खोलना संभव नहीं था, धुर नक्सल प्रभावित है।
जी।
कुल्हाड़ी घाट में वो लोग मतदान करेंगे।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया फरहाज। तो ये थे गरियाबंद जिले के हमारे संवाददाता फरहाज मेमन, जिन्होंने बताया कि मतदाताओं में सेकेंड फेज के चुनाव को लेकर किस तरह का उत्साह बना हुआ है।